Hey what's up guys, welcome back to my channel the Market Stocker. So आप लोग देख ही रहे हैं आज दो परसेंट से ऊपर का तेज़ी है। अभी मार्केट सोलह हज़ार एक सौ पचास के आसपास ट्रेड कर रहा है, जैसा कि आप इधर देख लीजिए। मैंने कल के वीडियो में बताया था आप लोगों को कि अगर मार्केट गिरेगा तो वो कहाँ सपोर्ट ले सकता है। एंड आप देख सकते हैं कि जो मैंने पावर पैटर्न बनाए थे उसी रेंज में जाके रुका एंड वापस आज इसने गैप अप ओपनिंग दिया है एंड अच्छा खासा बुलिश ग्रीन कैंडल बनाया हुआ है। अब इम्पोर्टेंट ये हो जाएगा कि आज ये कहाँ पे रुकेगा। अगर ये 16,100 16,200 के बीच में रहा या 16,200 को क्रॉस करता है तो बहुत अच्छी बात है, बट 16,100 से ऊपर इसको रहना ही पड़ेगा अगर इसको नेक्स्ट वीक पॉजिटिव में लेके जाना है तो। सो, कल जैसे कि मार्केट गिरा था तो अपॉर्चुनिटी मिली, तो मैंने कुछ स्टॉक अपने एवरेज किए और कुछ मैं नई बाइंग की है। तो इस वीडियो में उसके बारे में बात करूँगा, सो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। सो, सबसे पहला स्टॉक जो मैंने बाय किया कल वो है एच सी एल टेक्नोलॉजी। मैंने इस पर पहले भी वीडियो बनाया कि मैंने इसको पहले भी बाय किया था जब ये अराउंड एक हज़ार पिचहत्तर के आसपास था, जो पहले वाला पावर पैटर्न है उस पर था, उस टाइम मैंने ख़रीदा था। एंड अभी वापस से मैंने कल इसमें कुछ क्वांटिटी ऐड की है, आप लोगों को साइड में स्क्रीनशॉट दिख जाएगा जिसमें आपको दिखेगा। एंड आप देख सकते हैं कल से ये 1.52% ऊपर है और जहां मैंने ख़रीदा उससे भी ये काफ़ी ऊपर आ गया है। सो, मैंने कुल मिला के अपना एवरेज ठीक किया तो पहले एक हज़ार पचहत्तर का एवरेज था, अभी अराउंड एक हज़ार पचास के आसपास का मेरा एवरेज हो गया होगा। और आप देख सकते हैं अभी एक हज़ार चौबीस के आसपास इसका प्राइस है। ऑब्वियसली मैं थोड़ा बहुत लॉस में हूँ बट it's fine. जो टारगेट है वो मेरा बहुत ऊपर है, आप यहाँ से देख सकते हैं तीस परसेंट से ऊपर का टारगेट मेरे को मिलेगा। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जिसमें मैंने बाइंग किया है वो है pidilite industry. एंड आप देख सकते हैं अभी इसका दो हज़ार एक सौ अठारह का कुछ प्राइस चल रहा है। एंड स्क्रीनशॉट साइड में है कि मैंने इसको बाइंग किया है। अभी मैंने ऑलरेडी इसको पहले भी बाइंग किया था, तो एवरेजिंग के लिए मैंने इसको और नीचे बाई किया। कल जो प्राइस था 2070 पे मैंने इसका बाइंग किया है एंड अभी 2117 इसका प्राइस चल रहा है। So one of the best company है, आप चाहें तो इस पर अपनी नज़र रख सकते हैं। और आप टारगेट देख सकते हैं, इसने हाई बनाया अट्ठाईस सौ का, तो काइंड ऑफ थर्टी परसेंट का टारगेट इसमें भी आपको मिल जाएगा। अगले स्टॉक की बात करते हैं कि अगला मैंने कौन से स्टॉक में कल बाइंग किया है। अगला स्टॉक है आपके सामने, आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा लक्ष्मी ऑर्गेनिक। जी हाँ, मैंने इसमें कल बाइंग किया है। एंड मेरे बाइंग करने के पीछे का रीज़न भी मैं आप लोग को बता देता हूँ, because मैंने ही कुछ टाइम पहले इस पर वीडियो बनाया था कि आपने अगर फर्स्ट बाइंग की है तो 370, 380, 390 के बीच में करनी है और उसके बाद 300 के आसपास। बट आप देख सकते हैं इधर दो दिन पहले एक कैंडल बना है जो कि फुल रेड है एंड आप देख सकते हैं कि इसने कहाँ तक इसको टच किया है। ठीक है, जो मेरा पावर जोन था नेक्स्ट, वहां से ये वापस आया है। ये क्या, ये कब होता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जो भी बड़े प्लेयर्स होते हैं तो वो जो पहले 9 से 9:15 के बीच की बाइंग और सेलिंग होती है ये उसमें होता है। तो किसी बड़े प्लेयर ने बहुत बड़ी सेलिंग की इसमें, जिसकी वजह से ये 300 के नीचे गया एंड किसी बड़े प्लेयर ने वापस से इसको खरीद लिया। तो ओवरऑल ये वहीं पे है, बट इतना बड़ा रेंज इसने कवर किया।
ये होता है कि जब आप सही पावर जोन पे खरीदना चाहते हैं ना, तो यहाँ क्लियरली दिख रहा है कि डिमांड है 300 के नीचे, इसलिए ये वापस ऊपर चला गया ना। सो ये सब देखते हुए मैंने इसमें कल बाइंग किया है अराउंड 340 के आसपास। आ, कितने पे मैंने बाइंग किया, 344 के आसपास मैंने बाइंग किया है एंड अभी 350 इसका प्राइस चल रहा है। 10 क्वांटिटी मैंने इसमें बाइंग की है, क्योंकि अगर ये आगे जाएगा नीचे तो इसमें और बाइंग की जाएगी। बस ये पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इसमें कुछ बाइंग कर ली है, काइंड ऑफ 30-40%। आगे अगर जाएगा तो फिर से खरीदा जाएगा। आप लोगों को बताने का पॉइंट ये है कि power pattern, power zone, price action कितना काम का है, वो आप लोग को समझना है कि मैं जो पावर जोन बना रहा हूँ ये वहीं से क्यों वापस जा रहा है, कहीं और से क्यों नहीं जा रहा है, क्योंकि वो इतने इफेक्टिव होते हैं। तो आप लोग को ये सीखने की बहुत ज़रूरत है। नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जिसमें मैंने बाइंग की है वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बहुत अच्छे प्राइस पे अवेलेबल है। एक्चुअली जब ये यहाँ पर गिर रहा था ना, ये आप देख सकते हैं इसने बड़ी सी कैंडल बनाई थी। सो उस टाइम मेरा प्राइस था एक्चुअली 420 के आसपास कि मैं इसको 420 430 के बीच में खरीदूं, बट उसके दूसरे ही दिन इसने लगातार दो ग्रीन कैंडल बना दी एंड ये 470 को टच करके वापस आया था। तो मुझे नहीं लगा कि वहाँ तक शायद जाएगा, क्योंकि ये अपने हाई से ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नीचे है। तो मैं दस रुपये के चक्कर में इसको छोड़ नहीं सकता था। आप देख सकते हैं इसका 540 के आसपास हाई है एंड बैंकिंग स्टॉक है, थोड़ा सेफ है, थोड़ा ठीक है, आगे के लिए भी इसको रख सकते हैं। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं मैंने इसमें बाइंग किया है 10 क्वांटिटी, क्योंकि अगर ये 420 430 के आसपास जाएगा तो मैं इसमें और बाइंग करूंगा। ऑलरेडी अभी मेरा जो टारगेट है वो 20% का आप लोगों को सीधा सीधा दिख रहा है कि अगर इसमें कुछ टाइम के लिए हम पैसे रखते हैं एक दो क्वार्टर के लिए तो 20% पैसा बन सकता है। सो यस, इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा कि कब बाइंग करना है, कब बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है या कब आपको वेट करना है। इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को कुछ और बताऊंगा, जो और STOCKS खरीदे हैं या आने वाले टाइम में जो खरीदूंगा वो बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड अगर कुछ पूछना है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। निकलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।